नमस्कार दोस्तों, फिर से एक नई वीडियो में आपको स्वागत करता हूं। और आज के वीडियो में मैं आपको इज़राइल का caregiver का जो जॉब प्रोसेस है वो किस तरह से होता है, step by step visa apply करने से लेके वीज़ा लगने तक का टोटल प्रोसेस मैं बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को like, comment and share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले आपको पास होना चाहिए एक पासपोर्ट, जिसमें वैलिडिटी कम से कम तीन साल का होना चाहिए और आपका उम्र 25 टू 45 के अंदर में होना चाहिए, जैसे कि 25 से 45 का अंदर होना चाहिए। अगर इस इतना है तो अगला प्रोसेस है आपको एक caretaker रिक्रूटिंग एजेंसी आपको ढूंढना पड़ेगा या आप उससे कांटेक्ट करना पड़ेगा। दिल्ली मुंबई में काफ़ी सारा caretaker ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी है, रिक्रूटिंग एजेंसी भी है, काफ़ी सारा जो गवर्नमेंट रजिस्टर्ड एजेंसी है ये सब है वहाँ पे, तो आपको उसी से कांटेक्ट करना पड़ेगा। या अगर आपका कोई दोस्त या आपका कोई एजेंट से भी कांटेक्ट है जो इज़राइल का काम करता है caretaker भेजने के लिए, तो उससे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि जो caretaker इंस्टीट्यूट है और जो एजेंट है ये सब मिल के काम करता है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं, आप उससे भी काम कर सकते हैं। अगर आपको एक caretaker एजेंसी मिल जाता है तो अगला प्रोसेस है कि वो जो caretaker एजेंसी है वो उसमें से कोई एक स्टाफ आपको एक कॉल करेगा, उसमें एक आपका फ़ोन इंटरव्यू लिया जाएगा या कभी कभी कभार वीडियो कॉल से भी इंटरव्यू लिया जाता है। तो उसमें एक आपका पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा जिसमें इंग्लिश टेस्ट लेगा वो लोग कि आप इंग्लिश कितना समझते हैं, कितना बोल पाते हैं। उसमें एक जैसे कि आपका पर्सनल डिटेल्स, आप कौन सा स्टेट से है, उस स्टेट के बारे में कुछ बताइए, इस टाइप का इंग्लिश में पूछा जाएगा। अगर आपको इंग्लिश आता है, आप बोल पाते हो, या इंटर जो इंटरव्यू ले रहा है वो अगर सेटिस्फाई हो जाता है तो आपको एजेंसी वाला सेलेक्ट कर लेता है। अगर एजेंसी वाला सेलेक्ट करता है तो अगला प्रोसेस है आपका पासपोर्ट डिटेल्स लिया जाएगा caretaker ट्रेनिंग क्लास के लिए। आपका पासपोर्ट डिटेल्स को एजेंसी वाला आ, जो इज़राइल एम्बेसी है वहाँ पे भेजता है caretaker ट्रेनिंग क्लास के अप्रूवल के लिए, क्योंकि जो caretaker ट्रेनिंग का क्लास में जो सीट्स है वो लिमिटेड होता है, इसलिए अगर आपको सीट खाली है तो आपको उसी महीना मतलब बैठने को मिलेगा क्लास में। अगर सीट नहीं है तो आपको अगला महीना जैसे भी सीट मिल जाएगा। अगर क्लास में सीट है और सीट आपको मिलता है तो आपको दिल्ली या मुंबई जहाँ पे आपका सेंटर पड़ता है वहाँ पे जाना पड़ेगा। वहाँ पे एक महीने का केयर टेकिंग ट्रेनिंग क्लास होता है। तो आप आपको अभी जाना है दिल्ली जहाँ पे केयर टेकिंग ट्रेनिंग का क्लास होगा। तो वहाँ पे एक महीने का केयर टेकिंग का क्लास होगा। क्लास में आपका थ्योरी, प्रैक्टिकल और हिब्रू, जो हिब्रू भाषा है उसका जो बेसिक हिब्रू भाषा है वो सब पढ़ाया जाएगा। थ्योरी में आपका caretaker का जॉब क्या है, caretaker जॉब का रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या है, ड्यूटीज़ क्या क्या है, किस तरह का पेशेंट से आपको डील करना पड़ेगा, पेशेंट्स को इमरजेंसी में आपको क्या क्या करना पड़ेगा, सारा कुछ सिखाया जाएगा। उसके बाद प्रैक्टिकल होता है। प्रैक्टिकल में आपको व्हीलचेयर से पेशेंट को किस तरह से, किस तरह बैठाना है, पेशेंट को किस तरह वहाँ से उठाना है, बेड में पेशेंट को किस तरह से ले जाना है, बेड से कैसे उतारना है, उसके बाद बीपी चेक करना, ग्लूकोमीटर यूज़ करना और भी सारा जो भी पेशेंट के लिए ज़रूरत पड़ता है सब कुछ यूज़ करने के लिए आपको सिखाया जाएगा प्रैक्टिकल में। <clears throat> उसके बाद वहाँ क्लास में बेसिक हिब्रू लैंग्वेज भी सिखाया जाएगा, जिसमें आप जैसे कि कुछ हल्का कम्युनिकेशन करने, जैसे कि कोई इजरायली एम्प्लॉयर से आप कम्युनिकेशन कर पाए, उस, उनका जो भाषा है थोड़ा कुछ, थोड़ा बहुत समझ पाए, इस तरह का एक बेसिक हिब्रू लैंग्वेज आपको सिखाया जाएगा। एक महीने का केयर टेकिंग क्लास ख़त्म होने के बाद अगला प्रोसेस होता है एजेंसी का आपका बायोडाटा बनाना। तो आपको बायोडाटा बनाने के लिए एजेंसी आपका जितना भी डॉक्यूमेंट है सारा को वेरीफाई करेगा और चेक करेगा। उसमें अगर कुछ कमी है तो वो आपको बताएगा कि क्या करना है। और उसके बाद वो आपसे एक फ़ोटो लिया जाएगा। फ़ोटो सर से पाँव तक देखने वाला, हेड टू टो पूरा फुल फ़ोटो लिया जाएगा। ये फ़ोटो अच्छा से खींचेगा क्योंकि ये फ़ोटो देख के ही आपको एम्प्लॉयर सेलेक्ट करेगा। उसके बाद आपका हाइट वेट का पूरा नाप लिया जाएगा और आपको एक वीडियो रिकॉर्डिंग भी बनाने के लिए बोलेगा, जिसमें आपको एक 30 सेकंड का वीडियो रिकॉर्डिंग बनाना है। उसमें एक पर्सनल इंट्रोडक्शन देना है, आपका नाम, आपका एज, आपका हॉबीज़, आप कौन सा काम करते थे, आपका वर्क एक्सपीरियंस, सब कुछ बोलना है। 30 सेकंड का वीडियो बनाना पड़ेगा। ये पूरा हिब्रू में रहेगा। इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए क्योंकि आपका जो क्लास टीचर है या क्लास का जो स्टूडेंट है सब कुछ आपको हेल्प करेगा। तो ये सब कुछ लेके जो एजेंसी वाला है आपका एक बायोडाटा बनाता है। अब इसके बाद आपका काम है दिल्ली से या मुंबई जहाँ पे भी आपने ट्रेनिंग लिया वहाँ से आपको घर जाना और घर पे बैठ के अगला जो पेपर है उसके लिए वेट करना। अब यहाँ से एजेंसी का काम स्टार्ट होता है। तो एजेंसी का काम है आपका बायोडाटा लेके इस बायोडाटा को इज़राइल में जो caretaker रिक्रूटिंग एजेंसी है उसको भेजना, और जो इज़राइल का जो caretaker रिक्रूटिंग एजेंसी है वहाँ पे आपका बायोडाटा का हिसाब में एक एम्प्लॉयर ढूंढेगा। अगर उसको एम्प्लॉयर मिलता है तो वहाँ से एक पेपर आता है इंडिया एजेंसी में, उसको बोलता है मतास। मतास आने का मतलब है आपको कोई एम्प्लॉयर मिल गया या आपको कोई एम्प्लॉयर ने सेलेक्ट कर लिया। मतास आने का मतलब वीज़ा लगना नहीं होता है। मतास कभी कभार कैंसिल भी हो जाता है। मतास कब कैंसिल होता है, वो अगर जो भी आपको एम्प्लॉयर ने चूज़ किया वो एम्प्लॉयर अगर बहुत क्रिटिकल कंडीशन में है या उसको नर्सिंग होम में शिफ्ट कर दिया तो उस केस में होता है। अगर क्रिटिकल कंडीशन में है या वो डेथ कर गया तो आपका मतास कैंसिल हो जाएगा। मतास अगर कैंसिल होता है तो फिर जो इज़राइल में जो caregiver रिक्रूटिंग एजेंसी है वो आपका बायोडाटा का यूज़ करके फिर कोई दूसरा एम्प्लॉयर ढूंढेगा। तो इसलिए मतास कैंसिल होने पर आप लोग टेंशन मत लीजिए, आपको फिर कोई एम्प्लॉयर मिल जाएगा।
तो जैसे ही मतास दिल्ली में जो एजेंसी है उसके पास मिलता है, वो आपको व्हाट्सएप में भेज देगा। मतास मिलने के बाद आप, आपका काम होता है कि आपका सारा डॉक्यूमेंट जो पेंडिंग है आप सब कुछ ठीक कर लीजिए, जो ऑनलाइन नहीं हुआ है सबको ऑनलाइन कर लीजिए, और पासपोर्ट, पीसीसी, जो पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट है सब कुछ ठीक कर लीजिए, क्योंकि मतास आने के बाद अगला प्रोसेस होता है वीज़ा ऑनलाइन होना। और वीज़ा ऑनलाइन होने के लिए लगभग पंद्रह दिन से लेकर एक महीना, डेढ़ से दो महीने तक भी लगता है। वो एम्प्लॉयर को कितना अर्जेंट है उस हिसाब में मतलब डिपेंड करता है। तो अगला प्रोसेस आपका वीज़ा ऑनलाइन होना। तो वीज़ा ऑनलाइन अगर वीज़ा ऑनलाइन हो जाता है तो वीज़ा ऑनलाइन होने का कुछ दिन बाद आपको एक जॉब लेटर मिलेगा। उस जॉब लेटर में आपका एम्प्लॉयर का नाम, आपका एम्प्लॉयर का फुल डिटेल्स, उसका एड्रेस, उसका फ़ोन नंबर, उसका एम्प्लॉयर आईडी, उसका कंडीशन, वो मतलब उसको क्या डिजीज़ है, तो आपको वहाँ पे जाके क्या क्या करना पड़ेगा, क्या क्या हेल्प करना है, आपका सैलरी, आपको कितना ओवर टाइम मिलेगा, सब कुछ वहाँ पे लिखा रहेगा। आपका वीज़ा ऑनलाइन हो गया, आपका हाथ में जॉब लेटर मिल गया, अब काम है दिल्ली या मुंबई जाना, आपको जहाँ पे सेंटर पड़ता है वहाँ पे जाना। वहाँ पे जाते हैं अगला प्रोसेस आपको फाइनल मेडिकल के लिए, तो आपको वहाँ पे कुछ डेट देख के आपका एजेंसी या एजेंट आपको फाइनल मेडिकल के लिए भेजेंगे। दिल्ली में इजराइल एम्बेसी से अप्रूवल मिला हुआ मेडिकल सेंटर एक ही है, ईस्ट वेस्ट मेडिकल सेंटर, जो थर्टी एट गोल्फ लिंक में है, तो वहीं पे आपको फाइनल मेडिकल करना पड़ेगा। अगर मेडिकल आपका पास हो जाता है या क्लियर हो जाता है तो नेक्स्ट प्रोसेस है डॉक्यूमेंट सबमिशन। अगर आपका मेडिकल में थोड़ा सा प्रॉब्लम है तो आपको कुछ एक टाइम देगा री मेडिकल करने के लिए, लेकिन अगर आपका मेडिकल में बड़ा प्रॉब्लम है तो आपका मेडिकल फेल भी हो सकता है। अगर आपका मेडिकल पास होता है तो अगला प्रोसेस है डॉक्यूमेंट सबमिशन। ये डॉक्यूमेंट सबमिशन VFS centre में होता है, वीज़ा फैसिलिटेट सेंटर में, जो Nehru place new Delhi new Delhi में है। तो जब डॉक्यूमेंट सबमिशन करने जाएंगे आपको पूरा अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जैसे कि पासपोर्ट, पीसीसी और जितना भी सारा जो डॉक्यूमेंट्स है सब कुछ लेके जाना है। वहाँ जाने के बाद आपको डॉक्यूमेंट सबमिशन करना है वीज़ा फैसिलिटेट सेंटर पे। वहाँ पे कुछ एक चार्जेस भी लगता है, लगभग आठ से दस हज़ार का चार्ज लगता है, वीएफएस का चार्ज बोलता है उसको। आपका डॉक्यूमेंट वो लोग वहाँ पे रख लेगा फर्दर, मतलब उसके लिए कुछ चेक के लिए या वेरीफाई के लिए। तो आपके बाद उसके बाद आपको अपना रूम पे आना है और आपका एजेंसी के साथ में कांटेक्ट में रहना है, क्योंकि एजेंसी के पास में वहाँ से इंफॉर्मेशन आता है कि आपका इंटरव्यू कब है, फाइनल इंटरव्यू। जैसे ही एजेंसी के पास आप फाइनल इंटरव्यू का इंफॉर्मेशन आता है तो आपको एजेंसी वाला फाइनल इंटरव्यू के लिए भेजेगा। तो फाइनल इंटरव्यू से पहले आप अच्छे से पढ़ लीजिए, जो भी इस क्लास में पढ़ाया है, जो किताब दिया उसको पूरा अच्छे से याद कर लीजिए। और जो जॉब लेटर मिला है उसमें पूरा एम्प्लॉयर का डिटेल्स लिखा हुआ रहता है। सब कुछ आप अच्छे से देख के जाइए क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस आज से तीन चार साल पहले जो इंटरव्यू है, फाइनल इंटरव्यू, वो इजरायली एम्बेसी में होता था, लेकिन कुछ सिक्योरिटी रीजन के वजह से आजकल इंटरव्यू भी वीएफएस सेंटर में होता है, जहाँ पे आपने डॉक्यूमेंट सबमिशन किया है। तो आप अच्छे से तैयारी होके वीएफएस सेंटर में जाएंगे फाइनल इंटरव्यू के लिए। फाइनल इंटरव्यू पंद्रह से बीस मिनट के टाइम पे हो जाता है। आपको वहाँ पे एक छोटा सा केबिन दिया जाएगा, एक स्काइप में इंटरव्यू होता है, मतलब कंप्यूटर होता है वहाँ पे, स्काइप में आपको इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू में आपको कम से कम बारह से पंद्रह या बीस क्वेश्चन तक भी पूछा जाता है। तो आप अच्छे से इंटरव्यू दीजिए। इंटरव्यू देने के बाद आपको अपना रूम पे जाना है। इंटरव्यू में पास हुआ या नहीं ये एजेंसी के पास में मतलब इंफॉर्मेशन आता है। अगर आपका इंटरव्यू पास हुआ है तो आपको दो तीन दिन बाद आपका जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो जमा दिया था वो और पासपोर्ट सब कुछ लेने के लिए वीएफएस सेंटर में बुलाएगा। तो वीएफएस सेंटर जाने के बाद आपको पासपोर्ट मिलेगा और सारा डॉक्यूमेंट जो आपने जमा किया था वो मिलेगा। लेकिन आपको जो पीसीसी है वो, वो लोग रख लेता है और आपको जो पासपोर्ट में है ना उसमें एक स्टिकर वीज़ा लगा रहता है, उसका डेट वैलिडिटी एक महीने का होता है। मतलब जिस दिन स्टिकर वीज़ा लग गया उसका एक महीने के अंदर आपको इज़राइल पहुंचना पड़ेगा। अगर कोई कोई इंटरव्यू जो फेल कर जाता है तो उसको मैंने सुना है कि री इंटरव्यू री इंटरव्यू के लिए भी टाइम देता है। तो उसके बारे में नेक्स्ट कभी मैं अच्छा से स्टडी करके आपको वीडियो बनाऊंगा। तो अगर आप इंटरव्यू पास हो जाते हैं, आपके पास पासपोर्ट मिलेगा, आपको स्टिकर वीज़ा मिलेगा, सब कुछ लग गया। तो अगला प्रोसेस है आपको टिकट बनाना इज़राइल के लिए फ़्लाइट का। तो इसके बाद आप सही टाइम देख के थोड़ा पहले ही आप टिकट बना लीजिए। टिकट बनाने के बाद आपका काम है इज़राइल पहुंचना, इज़राइल जाना। अब आपका फाइनल काम ख़त्म हो गया। मेरा वीडियो ये वीज़ा अप्लाई करने से लेके पासपोर्ट में वीज़ा लगने तक का full video step by step था। जब मैं आया था तो प्रोसेस ऐसा था, अभी करंट पीरियड में मतलब प्रोसेस थोड़ा चेंज भी हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम प्रोसेस तो ऐसा ही होगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो like, comment, share and subscribe जरूर कीजिए। मिलते हैं अगला वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।